तो फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने ले लिया है साग और यह है पत्थुए का साग तो अभी हम लोग का जो साग है अल्मोस्ट बन चुका है अभी सुभा की शुरुबात हमारी हो रही है च्छत पेसे और देखे हलकी हलकी से धूप निकली हुई है और हवा भी चल रही है कोहरा भी है सब एक ही साथ में चल रहा है यहां पर मेरा एक्जाम है 27 को तो आज का दिन है कल का दिन है पढ़ लेंगे अनिटॉमी और फिजियोलोजी का है तो वो तो मुझे आती है थोड़ी बहुत पहले से भी लेकिन वो जो वो था ना शोशोलोजी और साइकोलोजी वो नहीं आता था पहले से तो बस उसी में डर लग रहा है रनी कैसा ही रिजल्ट आएगा उसका और मेरा व्लोग शुरू हो रहा है दुपहर के 12 बचे से तो मैं सोच रही दिन है कि बहुत दिन से हरी सबजी नहीं खाई है कुछ साग वगरा नहीं खाया है तो यहीं पास में है सबजी की दुकान तो बनवाएंगे मैं भी खाऊंगी दीदी को भी खिलाएंगे साग उन्होंने भी नहीं खाया होगा बहुत टाइम से तो कौन साग लेके आए अभी चलके नीचे दीदी से पूछती हूं फिर बनाते हैं खाते हैं बढ़ियां सा तो चलते हैं नीचे खाने का भी टाइम होने वाला है ना तो उससे पहले ही बन जाए तो ज़्यादा बढ़ी है तो फ्रेंड्स अभी मैं जा दियू यहीं पास में हम लोग के शौप है सबजी की तवहीं से लेके आती हूं और हम लोग डिसाइड कर रहा है कि हम लोग खाएंगे बथूए का साग तो लेके जाओंगी और भैयर जी को दे दूंगी बना देंगे पढ़ियां सार रोटी अगार तो बनी होगी सब मिक्स करके साथ में खालेंगे चलते हैं कैश लिगानिया ओनलाइन पेमिंट से खरी देंगे सब जी वगेरा भैया यह कैसी दी शगरकंदी चालिस का अधा ठीक है सो फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने ले लिया है साथ और यह बत्थूए का साथ और बीस रुपए का एक पाव दिया है उन्होंने तो अभी इसको लेके चलते हैं और बढ़ियांसा बनवाते हैं भाया जी से कहके और इते चल्दी में उन्हें पैक बैक करके देजिए कि मैं व्लोग बना ही नहीं पाई अच्छा सब तार्याद जुड़ रही है धर सुदर शाइए तो फ्रेंड्स अभी बत्वा ले आई हूं और उसमें थोड़ी मोटी मोटी सी दंडी है तो थोड़ा तोड़ना पड़ेगा तो पुरा रेडी करती हूं और आज बनाएंगी बत्वा दीदी तो नीचे कीचन में जा के हम लोग बनाएंगे तो दीदी को नहीं तो फ्रेंड्स दो तीन घंड़े की महनत के बाद इसको मैंने साफ कर दिया है और इतना सारा कचड़ा निकला इसमें से तो फ्रेंड्स पहले दीदी अच्छे से बत्वे को दो रही हैं कि तगंदा पानी निकला जी भीया मिर्च कितने दूँ मोटी वाली है तो हम लोग का जो साथ हम लोग बनाने है छोटी सी प्रहाई है इन बड़ी सी शमच है और उसमें बन के इतना सा रेडी होगा वो किता ताइम लगेगा थोड़ा साही टाइम लगेगा और सिरगें अमनों खाएंगी थाना पीना आज की शेफ हमारी जीजी वोट कैसा लग रहा है आपको बना के नहीं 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 दीदी को आता है कुकिंग करना की शुषबुत अच्छी आठीए तब ही बहुत पानी हो तब भाईयर जी पहले मना कर रहे थे साग बनाने बहुत गयस जाती है अब गाइस हम लों को यह वाली चम मत चाहिए अभी इसको लेकर चलते हैं अब हम लोग का जो साग है अलमोस्ट बन चुका है पुश्बू अच्छी आरी इसमें से लेकिन बन के बहुत कम हो गया तो फ्रेंट्स अभी हम लोग की सबजी बनके तयार हो चुकी है दो लोग के भर की है काई गवी इसको और फ्रेंट्स हम लोग के साथ काफेच हो इंसीडन्स हो गया भया जी ने भी आज बथ्वे की लाल बनाई है वह चावल रोटी यह सब घाएंगे और आज बनीती कद्द सब्जी देखने में चीन लग रही है थोड़ी और उतलब सूखी अगर उसको बनाते तो जादा अची लगती लेकिन कोई बात नहीं हमारे पास आज सब्जी हमारी खुद की बनाई हुई है अभी खाना पीना खा लिया है और मैं थोड़ा सा खाने के बाद चट पर टहल रही क्योंकि नीचे थंडी लग रही है ना रूम में ऐसी लिए इतना टेस्ट ही इतना स्वाद वाला बना था मतलब खा की मजा आ गई तो आज हैपी हपी रहेंगे बढ़ियां खाना खाया है और पानी भी गरम करा था थोड़ा सा तो वही बोटल मैंने ले रखी है थंडा पा आता है कि मैं समझा सकती हूं एक दूसरे को तो अभी चलती हूं नीचे अब पजा में जो मैंने डाले थे सूखने के लिए वो सब सूख चुके हैं और चलते हैं नीचे लेके कपड़े अपने सो फ्रेंड्स अभी शाम हो चुकी है और हम लोग आगे हैं नीचे हाथ सेक निकले तो डेली इधर भावी हमारी आग जलाके और हाथ बात सेकने का इंतिजाम करती हैं और आज तो भावी आलूई भून रही हैं अभी दिखाती हूं कैसे भूनती हैं ये देखे पहले ही भा सब्सक्राइब करेंगे तब तक हमारी आगी जल जाएगी सो फ्रेंड्स अभी इदर से दूद्ध भी ले लिया है चलते हैं और अब तक भावी ने आग में अब जलाके लख लिया होगा तो थंड़ी इतनी हो दिया है ना अब चलके बस हाथ सेकेंगे और थोड़े बाद फिर पढ़ना स्टार्ट करेंगे फ्रेंटी साइवन को भी मेरा एक एक्जाम बच्चा है यह देखो फ्रेंड्स आते वाग में को डेली यहां पर गुरु द्वारा दिखता कितना प्यारा लग रहा है चलते हैं हम लोग यह देखे फ्रेंड्स हमारे अलू बढ़ियां बुन चुके हैं अभी इंको छील दूंगी मैं अभी प्लेट नीचे लग दूंगी और नीचे जाके हाथ से किंगी और मैं खा री ती वही वाला आलू जो ने नीचे बुनवाया था अभी नीचे से हाथ वगरा सेख के आ गए हैं और मैं खाना भी ले आई हूं दिखाती हूं थोड़ा से सुबह जम लोग तो मैं खारी हूं रोटी तो प्रेंट अभी खाना पिना खा लिया है और मैंने सर में तेज भी लगवा लिया है दीदी से कहके तो कल है 26 जन्वरी तो कॉलिज की तरह से तो मैसेज आया है कि हम लोगों को 9 बजे सबको पहुचना है लेकिन मेरी क्लास के बच्चे कह रहा है कोई नहीं चाहेगा तो मैं अकेले जाके क्या ही करूंगी तो मेरा भी कैंसल हो रहा है अभी कल जाना तो अभी मैं इस वाले व्लॉग को अपना आइंड करती हूँ, थड़ा होग पढ़ लेती हूँ, एक्जाम भी है मेरा, तो आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा, व्लॉग अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करतीजेगा, अगर आप नहीं हैं तो फ्लीज म अग्ली व्लॉग में तो तो अग्ली व्लॉग में तो तो ग्ली व्लॉग पाई